बच्चों, आपने वैदिक गणित की मदद से अभी तक अंक गणित के प्रश्न हल किए हैं। आपको जानकर बहुत खुशी होगी कि वैदिक गणित की सहायता से हम बीज गणित के सवालों को भी हल कर सकते हैं। और गुणा की जो विधियाँ आपने देखी थी, जिसमें आपने ऊर्ध्व तिर्यक विधि का इस्तेमाल किया था, उस विधि से हम बीजी व्यंजकों का भी गुणा कर सकते हैं। और इस काम को हम उदाहरण तीस में देखेंगे। उदाहरण तीस में हमारे पास दो संख्याएँ हैं, तीन एक्स धन एक और दूसरी संख्या है या दूसरा व्यंजक है दो एक्स धन चार। इनका हम आपस में गुणा करते हैं। तो जिस तरह से आपने अंक संख्याओं का गुणा किया था, उसी तरह से आप इन्हीं बीजीय संख्याओं का भी गुणा कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर भी हम पहले स्तंभ का गुणा करेंगे, फिर पहले और दूसरे स्तंभ की के पदों का गुणा करेंगे और बाद में हम दूसरे स्तंभ का गुणा करेंगे। तो देखिए सारे परिणाम कैसे आते हैं। हम पहले स्तंभ का गुणा करें, इसको लिखें, पहले स्तंभ का गुणा, और यहाँ पर आपके पास धन एक है और धन चार है, तो धन एक गुणा धन चार, और इसका परिणाम आपको मिलेगा धन चार के रूप में। ये आपको एक पद मिला। उसके बाद आप दूसरे और पहले स्तंभ का गुणा करेंगे, तो इसको आप लिख लें, पहले और दूसरे स्तंभ का गुणा। इसके लिए आपको दोनों व्यंजकों को लिखना होगा। यहाँ आपके पास तीन एक्स धन एक है और फिर दो एक्स धन चार है। तो आप तीन एक्स का गुणा चार के साथ करेंगे और दो एक्स का गुणा एक के साथ करेंगे और जो परिणाम आएगा उसे हम लिखेंगे। तो तीन एक्स और चार का गुणा करने पर आपको मिलेगा बारह एक्स धन दो एक्स और एक का गुणा करने पर आपको मिलेगा दो एक्स, और ये परिणाम आपको मिला चौदह एक्स के बराबर। तो ये आपके गुणा का दूसरा पद हुआ। और अंत में हम दूसरे स्तंभ का गुणा करेंगे, तो इसे आप लिखें दूसरे स्तंभ का गुणा, और यहाँ आपके पास है तीन एक्स और दो एक्स, तो आप तीन एक्स और दो एक्स का गुणा करेंगे तो आपको मिलेगा तीन दूनी छः एक्स का वर्ग। तो आपको तीन पद मिल गए। यदि घात के घटते क्रम में आप देखें तो पहले आपको लिखना होगा छः एक्स वर्ग धन चौदह एक्स धन चार। तो आपका गुणनफल हुआ छः एक्स का वर्ग धन चौदह एक्स धन चार। ये जो आपको जो व्यंजक मिल रहा है वो इन दोनों व्यंजकों का गुणा है। तीन एक्स धन एक गुणित दो एक्स धन चार बराबर छः एक्स का वर्ग धन चौदह एक्स धन चार। ये आपका हल है।